हलो दोस्तों, आज की कहाने का नाम है बिखारिल अंधी प्रती दिन मंदिर के दर्वाजे पर जाकर खड़ी होती दर्शन करने वाले बाहर निकलते तो वह अपना हाथ फैला देती और नमरता से कहती बाबुजी अंधी पर दया हो जाए वह जानती थी कि मंदिर में आने वाले सहद्रदय और शृधालू हुआ करते हैं उसका यह अनुमान असत्य ना था आने जाने वाले दो-चार रुपे उसके हाथ में रखी देते थे अंधी उनको दुआएं देती और उनको सरहाती इस्त्रिया भी उसके पल्ले में थोड़ा सा अनाज डाल जाया करती थी प्रातर से संध्या तक वह इसी प्रकार हाथ फ्यलाए खड़ी रहती उसके पश्यात मन ही मन भगवान को प्रणाम करती और अपनी लाठी के साहरे जोपड़ी कापत ग्रहन करती उसके जोपड़ी नगर से बाहर थी रास्ते में भी याजना करती जाती किन्तु रहागिरों में अधिक संख्या श्वेत बस्त्रो वालों की होती जो पैसे देने की अपिक्षा छिड़कियां देया करते हैं तब भी अंधी निराजना होती और उसकी याजना बराबर जारी रहती जोपड़ी तक पहुशते पहुशते उसे दो-चार पैसे और मिल जाते जोपड़ी के समीब पहुशते ही एक दस वर्ष का लड़का उचलता कूटता आता और उससे चिपट जाता अंधी टटोल कर उसके मस्तक को चुमती उसकी गोद में एक बच्चा देखा वह रो रहा था अंधी उसका मुख चुम-चुम कर उससे चुप कराने का प्रेत्म करती रही वह कोई असाधारन गटना ना थी अथा किसी ने भी ना पूछा कि बच्चा किसका है उसी दिन से यह बच्चा अंधी के पास था और प्रसंथा उसको वह अपने से अच्छा खिलाती और पहनाती अंधी ने अपनी जोपड़ी में एक हांडी गाड रखी थी संधिया समय जो कुछ मांग कर लाती उसमें डाल देती और उसे किसी वस्तु से ढाप देती इसलिए कि दूसरे व्यक्तियों की दृष्टी उस पर ना पड़े खाने के लिए अनकाफी मिल जाता था उससे काम चलाती पहले बच्चे को पेट भर खिलाती फिर स्वयम खाती रात को बच्चे को अपने वक्ष से लगा कर वहीं पड़ी रहती प्राथकाल होते ही उसको खिला पिला कर फिर मंदिर के दुआर पर जा खड़ी होती काशी में सेट बनार्सी दास बहुत प्रसिद व्यक्ति हैं बच्चा बच्चा उनकी कोठी से परिचित है बहुत बड़े देशभक्त और धर्मात्मा है धर्म में उनकी बड़ी रुच्ची है दिन के बारा बजे तक सेट इसनान ध्यान में सनलगन रहते कोटी पर हर समय भीड लगी रहती कर्ज के इच्चुक तो आते ही थे परन्तु ऐसे व्यक्तिव का भी तांता बंदा रहता जो अपनी पुंजी सेट के पास धरोवर रूप में रखने आते थे सैंकडो बिखारी अपनी जमा पुंजी इनी सेट जी के पास जमा कर जाते अंधी को भी यह बात ग्यात थी किन्तु पता नहीं अब तक वे अपनी कमाई यहां जमा कराने में क्यों हिच के जाती रही उसके पास काफी रुपे हो गए थे हांडी लगबग पूरी भर गई थी उसको शंका थी कि कोई चुरा ना ले एक दिन संध्या समय अंधी ने वे हांडी उखाडी और अपने फटे हुए आचल में चिपा कर सेट जी की कोठी पर पहुची सेट जी बही खाते के प्रश्ट उलट रहे थे उन्होंने पूछा क्या है बुड़िया अंधी ने हांडी उनके आगे सरका दी और डड़ते ड़ते कहा सेट जी इसे अपने पास जमा कर लो मैं अंधी अपाहिच कहां रखती फिरूंगी सेट जी ने हांडी की और देखकर कहा इसमें क्या है अंधी ने उत्तर दिया भीख मांग मांग कर अपने बच्चे के लिए दो चार पैसे संग्रह किये है अपने पास रखते डरती हूँ किर्पिया आप इने अपनी कोठी में रख ले सेट जी ने मुनीम की और संकेत करते हुए कहा बही में जमा कर लो फिर बुडिया से पुछा तेरा नाम क्या है अंधी ने अपना नाम बताया मुनीम जी ने नगदी गिनकर उसके नाम से जमा कर ली और वह सेट जी को आशिरवा देती हुई अपनी जोपड़ी में चली गई दो वर्ष बहुत सुक्के विजाद भी थे इसके पश्यात एक दिन लड़के को जोर ने आदबाया अंधी ने दवा दारू की साहस ने जवाब दे दिया निराश हो गई परन्तु फिर ध्यान आया कि संभवता डाक्टर के इलाज से फायदा हो जाए इस विचार के आते ही वह गिर्दी पड़ती सेट जी की कोठी पर आप उँची सेट जी उपस्तित थे अंधी ने कहा सेट जी मेरी जमापुंजी में से दस पांच रुपे मुझे मिल जाए तो बड़ी किर्पा होगी मेरा बच्चा मर रहा है डाक्टर को दिखाऊंगी सेट जी ने कठोर सुवर में कहा कैसी जमापुंजी? कैसे रुपे? मेरे पास किसी के रुपे जमा नहीं है अंधी ने रोते हुए उत्तर दिया दो वर्ष हुए मैं आपके पास धरोहर रग गई थी दे दीजिये बड़ी दया होगी सेट जी ने मुनिम की और रहसे मई द्रिष्टी से देखकर कहा मुनिम जी जरा देखना तो इसके नाम की कोई पुझी जमा है क्या? तेरा नाम क्या है रही? अंधी की जान में जान आई आशा बंदी पहला उतर सुनकर उसने सोचा कि सेट बे इमान है किन्तु अब सोचने लगी संभवता उसे ध्यान ना रहा होगा ऐसा धर्मी व्यक्ती भी भला कहीं जूट बोल सकता है उसने अपना नाम बता दिया उलट पलट कर देखा फिर कहा नहीं तो इस नाम पर एक पाई भी जमा नहीं है अंधी वहीं जमी बैठी रही उसने रो रो कर कहा सेट जी परमात्मा के नाम पर धर्म के नाम पर कुछ दे दीजे मेरा बच्चा जी जाएगा मैं जीवन भर आपके गुन काऊंगी परन्तु पत्थर में जौक ना लगी सेट जीने क्रोध में होकर उतर दिया जाती है या नौकर को बलाओ अंधी लाटी ठेक कर खड़ी हो गई और सेट जी की और मू करके बोली अच्छा भगवान तुम्हें बहुत दे और अपनी जोकपड़ी की और चल दी यह आशिश ना था बलकि एक दुखी का शाप था बच्चे की दशा बिगडती गई दवादारू हुई ही नहीं तो फायदा क्या होता एक दिन उसकी अवस्ता चिंता जनक हो गई प्राणों के लाले पड़ गए उसके जीवन से अंधी भी निराश हो गई सेट जीपर रह रहकर उसे क्रोध आता था इतना धनी वेक्ती है दो-चार रुपे दे देता तो क्या चला जाता और फिर मैं उसे कुछ दान नहीं मांग रही थी अपने ही रुपे मांगने गई थी सेट जी से गिरना हो गई उसे बैठे बैठे उसको कुछ ध्यान आया उसने बच्चे को अपनी गुवद में उठा लिया और ठोकरे खाती गिरती पड़ती सेट जी के पास पहुँची और उनके द्वार पर धरना देकर बैठ गई बच्चे का शरीड जुअर से भबक रहा था और अंधी का कलेजा भी एक नौकर किसी काम से बाहर आया अंधी को बैठा देखकर उसने सेट जी को सूचना दी सेट जी ने आग्या दी कि उसे भगा दो नौकर ने अंधी से चले जाने को कहा किंतु वे उस इस्थान से तस से मसना हुई मारने का भे दिखाया पर भे तस से मसना हुई उसने फिर अंदर जाकर कहा कि वे नहीं टलती सेट जी स्वयम बाहर पधारे देखते ही पहचान गए बच्चे को देखकर उन्हें बहुत आशरे हुआ कि उसकी शकल सूरत उनके मोहन से बहुत मिलती जूलती है साथ वर्ष हुए तब मोहन किसी मेले में खो गया था उसकी बहुत खोजगी पर उसका कोई पता ना मिला उन्हें इसमरन हो आया कि मोहन की जांग पर एक लाल रंग का चिन था इस विचार के आते ही उन्होंने अंधी की गोट के बच्चे की जांग देखी चिन अवश्य था परंतु पहले से कुछ बढ़ा उनको विश्वास हो गया कि बच्चा उन्ही का है फरंतु तुरंत उसको चीन कर अपने कलेजे से चिपटा लिया शरीड जोर से तप रहा था नौकर को डाक्टर लाने के लिए भेजा और स्वयम मकान के अंदर चल दिये अंधी खड़ी हो गई और चिलाने लगी मेरे बच्चे को ना ले जाओ मेरे रुपए तो हजम हो गए अब के मेरा बच्चा भी मुझसे चीनोगे सेड़ जी बहुत चिंतित हुए और कहा बच्चा मेरा है यही एक बच्चा है साथ वर्ष पूर्व खो गया था अब मिला है सो इसे कहीं नहीं जाने दूँगा और लाख यतन करके भी इसके प्राण बचाओंगा अंधी ने एक जोर का ठाका लगाया तुम्हारा बच्चा है इसलिए लाख यतन करके भी उसे बचाओगे मेरा बच्चा होता तो उसे मर जाने देते क्यों? यह भी कोई नियाय है? इतने दिनों तक खून पसीन एके करके उसको पाला है मैं उसको अपने हाथ से नहीं जाने दूँगी सेड़ जीक की अजीब दशा थी कुछ करते धरते नहीं बन पड़ता था कुछ देर वही मौन खड़े रहे फिर मकान के अंदर चले गए अंदी कुछ समय तक खड़ी रोती रही फिर वह भी अपनी जोपड़ी की और चल दी दूसरे दिन प्राथह काल प्रभु की किरपा हुई या दवा का कोई जादू सा प्रभाव दिखाया मोहन का जुअर उतर गया होश आने पर उसने आखे खोली तो सर्व प्रतम शब्द उसकी जवान से निकला मा चारो और अपरेचित शकले देखकर उसने अपने नेतर फिर बंद कर लिए उस समय से उसका जुअर फिर अधिक होना आरम हो गया मा मा की रट लगी हुई थी डाक्टरों ने जवाब दे दिया सेट ची के हाथ पाओं फूल गए चारो और अंधेरा दिखाई पड़ने लगा क्या करूं एक ही बच्चा है इतने दिनों बाद भी मिला तो मृत्यू उसको अपने चुंगल में दबा रही है इससे कैसे बचाऊं सैसा उनको अंधिका दियान आया पत्नी को बाहर बेजा कि देखो कहीं वे अब तक दुआर पर ना बैठी हो परन्तु वे है वहाँ कहा सेट ची ने फिटन तयार कराई और बस्ती से बाहर उसकी जोपड़ी पर पहुँचे जोपड़ी बीना दुआर के थी अंदर गई देखा अंधि एक फटे पुराने टाट पर पड़ी है और उसके नेत्रों से अश्रुदर बह रही है सेट ची ने धीरे से उसको हिलाया उसका शरीर भी अगनी की भाती तप रहा था सेट ची ने कहा बुढिया थेरा बच्चा मर रहा है डाक्टर निराश हो गए रह रह कर वे तुझे पुकारता है अब तू ही उसके प्राण बचा सकती है चल और मेरे नहीं नहीं अपने बच्चे की जान बचा ले अंधि ने उत्तर दिया मरता है तो मरने दो मैं भी मर रही हूँ हम दोनों स्वर्ग लोक में फिर मा बेटे की तरह मिल जाएंगे इस लोक में सुख नहीं है वहाँ मेरा बच्चा सुख में रहेगा मैं वहाँ उसकी सुचारू रूप से सेवा करूँगी सेट जी रो दिये आज तक उनों ने किसी के सामने सिर न जुकाया था किन्तु इस समय अंधी के पावों में गिर पड़े और रो रोकर कहा ममता की लाज रख लो आखिर तुम भी उसकी मा हो चलो तुम्हारे जाने से वह बच जाएगा ममता शब्द ने अंधी को विकल कर दिया उसने तुरंद कहा अच्छा चलो सेट जी सहरा देकर उसे बाहर लाए और फिटन पर बिठा दिया फिटन घर की और दोड़ने लगी उस समय सेट जी और अंधी बिखार इन दोनों एक ही दशा में थे दोनों की यही इच्छा थी कि शिगर से शिगर अपने बच्चे के पास पहुँच जाए कोठी आ गई सेट जी ने सहरा देकर अंधी को उतारा और अंदर ले गए बीतर जाकर अंधी ने मोहन के माते पर हाथ फेरा मोहन पहचान गया कि यह उसकी मा का हाथ है उसने तुरंट नेतर खोल दिये और उसे अपने समीब खड़े देखकर कहा मा तु मा गई अंधी बिखारन मोहन के सिराने बैठ गई और उसने मोहन का सिर अपनी गोद में रख लिया उसको बहुत सुकानुबव हुआ और वै उसकी गोद में तुरंट सो गया दूसरे दिन से मोहन की दशा अच्छी होने लगी और दस-पंदरा दिन में वै बिलकुल स्वस्थ हो गया जो काम हकीमों के जो शान दे वैध्यों की पुडिया और डाक्टरों के मिक्स्चर ना कर सके वै अंधी की इसने मई सेवा ने पूरा कर दिया मोहन के पूरी तरे स्वस्थ हो जाने पर अंधी ने विदा मांगी सेड़ जी ने बहुत कुछ कहा सुना और उनी के पास रह जाए पर उन्तु वै सैमत ना हुई विवश होकर विदा करना पड़ा जब वै चलने लगी तो सेड़ जी ने रुपयों की एक थैली उसके हाथ में दे दी अंधी ने मालूम किया इसमें क्या है सेड़ जी ने कहा इसमें तुम्हारी दरोहर है तुम्हारे रुपय मेरा वै अबराद अंधी ने बात काट कर कहा यह रुपय तो मैंने तुम्हारे मोहन के लिए संग रह किये थे उसी को दे देना अंधी ने थैला वही छोड़ दिया और प्लाठी तेकती हुई चल दी बाहर निकल कर फिर उसने उस गर की और नेतर उठाए उसके नेतरों से अश्रू बह रहे थे किन्त वह एक बिखारिन होते हुए भी सेट से महान थी इस समय सेट याचक था और वह दाता थी दोस्तो आज शी कानी आपको कैसी लेगी हमें कमेंट में जरूर बताए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थेंक यू फूर लिसनिंग